साथियों, जल, जीवन, विशन की सफलता की वज़, उसके चार मजबुत स्तंभ है पहला, जन भागिदारी, पीपल्स पार्टिसिपेशन, दूसरा, साजेदारी, हार स्टेक होल्डर की पांटर्शिक, तीसरा, राजनीति की इच्छा शक्ति, पोलिटिकल विल, और चौथा, सौसा धनों का पूरा इस्तेमाल, अप्टिमाम उटिलाइजेशन अफ रिसोर्सिस, भाई और भेनों, जल, जीवन, मिशन में जिस तरह पंचायतों को, ग्राम सभाओं को, गाओं के स्थानिय लोगों को, शामिल किया गया है, जिस तरह उन्हें अनेक जिम्मेदालिया सोपी गई है, यह अपने आप में अभुद्पुर्व हैं, हर गड़ पाइप से जल पहुंचाने के लिए, जो कारिय होते हैं, उसमें गाओं के लोगों का सहीयोग लिया जाता है, गाओं के लोग ही अपने गाओं में जल सुरक्षा के लिए विलेज एक्षन प्लान बना रहे हैं, पाणी का जो मुल्य लिया जाता है, वो भी गाओं के लोग ही तै कर रहे हैं, पाणी की टेस्टिंग में भी गाओं के लोग जुड़े हैं, दस लाग से जादा महिलाओं को इसकी ट्रेनिंग दी गई हैं, पानी समिते में अभी कम से कम पचास प्रतिशत महिलाओं को जगे दी गई हैं, जो जनजातिय इलाके हैं, वहां तेजी से काम हो, इसे प्राथ्फिक्ता दी जा रही हैं, जल जीवन मिशन का दूसरा स्तम साजेदारी हैं, राज्य सरकारे हो, पंचायते हो, स्वयम से भी संस्ताये हो, सिख्षन संस्ताये हो, सरकार के विविन विभाग और मंत्राले में सभी मिलकर काम कर रहे हैं, इसका जमीनी स्तर पर बहुत बड़ा फाइदा मिल रहा है, साथियों, जल जीवन मिशन की सफलता का तीसरा मुक्य स्तंब है, राजनीती की इच्छा शक्ति, जो पिछले सत्तर साल में हासिल किया जा सका, उसमें कई गुने ज़्यादा काम, साथ साल से भी कम समय में किया जा रहा है, कठील लक्षे हैं, लेकिन ऐसा कोई लक्ष नहीं, जो भारत के लोग ठान लें और उसे प्राप्त ना कर सकते हैं, केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, पंचायते, सभी इस अभ्यान को तेजी से पुरा करने में जूटी है, जल जीवन मिशन, सौंसा धनों के सही इस्तमाल पर, अप्टिमम उटिलाइजेशन अब रिसोर्सिस पर भी, उतना ही बल दे रहा है, मन्रेगा जैसी योजनाओं के वो कारिय, जो जल जीवन मिशन को गती देते हैं, उनसे भी मदर ली जा रही है, इस मिशन के तहर जो कारिय हो रहा है, उससे गाउं में बड़े पैमाने पर रोजकार के ने आउसर भी बढ़ रहे हैं, इस मिशन का एकलाब ये भी होगा, कि जब हर घर में पाइप से जल पहुंचने लगेगा, सेचुरेशन के स्थित्य आ जाएगी, तो पक्षपात और भेदपाव की गुंजाइज भी उतनी ही समापत हो जाएगी.